So, Hello everyone, once again, very welcome back to our new video. जितने भी हरा एक्स चुएक ने एक्साल कॉर्स हमेरा भीनी समय से सुफेनें मेरा हां जो है 200-500 के बीच में आरा है और हमारे लिए ब्सक्राइब चाहिए एन सब्सक्राइब वेघी姐 के भीनalnya जो, जो मार्क्स आ रहा है, तो आपको क्या मतलब बेश्ट ऑप्सन हो रहा है ना, मैं अर मितलों की समझ सकता है, कि आपका जो भी ए स्टुएंट का 500 के बिलो एर मार्क्स रहता है, तो कहीं न कहीं आर, मन में संसा होते रहा है, तक आखिरकार मेरे को कॉलेज मिलेगा, मेरा जो ड टेलीग्राम चैनल भी बनाया हुआ है, जहां पर कि सभी लोग जो है, यहां पर जो इन आपका 500 से कम आक्स है, तब तो यहां पर बहुत ही कम चांस है, तो आपको इन अस्टेट गवर्मेंट कॉलेज, आपको अस्टेट गवर्मेंट कॉलेज में तो बिलकुल आपके पास अगर आपका फर्स ड्रॉप था, सेकेंड ड्रॉप था, तो आप यार एक और चांस दे सकते हो next year के लिए, अगर जो आपका around 500, 450 to 500 marks के बीच में है, तो आप यार better options आपके लिए यही रहेगा कि next, यानि कि एक चांस आपको और देना चाहिए, next year है definitely जो आपका 650 to 700 के marks के बीच में राता है, तो confirm आप state government college में आपको एक अच्छा है, VBS seed भी आपको मिल ला होगा है, तो confirm यार आपको drop लेना चाहिए, 650 to 700 marks जो है next year, आपके पास वो possibility है, आपके पास है वो potential है कि आपका अगर जो 500 के round में अगर जो marks आया है, तो आप next year 650 to 700 marks तक जो पहुंच चकते हो है ना, पाकियर आपको यही करना है कि आपने मिल लोग की drop दो तीन साल से ले रहे हो, तो आपको सारी चीज़े यार फिर प जो है आप drop ले सकते हो, बाकियर मैं और क्या option है वो भी नेक्स जो है बात करने वाला हूँ, अब फाइनली बात कर लेते हैं, SCST category and K marks, SCST, PWD category का है, अगर जो marks आपका 400 to 500 के बीच में है, तो आप यहार मतब की safe category में आपको चांसेस है कि आपको a state government college, MBBS seat जो है आपको maximum possibility है drop for the next year, आपके पास एर चांसेस है कि आप एक अच्छा government college में, एक better government college में आपको एम्स college में मिला होगा, अगर जो 400 to 500 marks के बीच में आ रहा है, SCST, PWD category के लिए, तो आप एर next year के लिए अगर जो drop लेते हो, तो आपका maximum chances से कि आपका 600, 650 के round में आ जाता है, तो आपको 100% chance है क आपको एम्स college में MBBS seat मिला होगा है, तो आपको एर सेम वही आपके work करना है, आपके mistakes पे, तो आप जो है next year जो बहुत ही अच्छा कर सकते हो, अगर जो आपका first drop, second drop था, तो एक chance जो at least यार और देना चाहिए है, अगर जो आपका 25 years से कम age है, तो आपको एर जरूर से और नहीं है, तो आपको एक बोलते हैं कि आपको society में एक अलग ही respect से, एक अलग ही नजरिये से देखा जाता है, MBBS doctor को है, तो बेटर रहेगा कि अगर जो इतना marks आ तो आप drop ले सकते हो, बाकियार अगर जो वैसे student जिनका कि fourth, fifth या तो फिर sixth drop आपका था, तो make sure that आप जो ह 500 marks के बीच में है, यानि कि 400, 450 एसा marks है, तब आपके लिए क्या क्या chances है, there is possibility BMS in government college, आपके पास एस chances है कि आपको MBBS seat तो बिल्कुल भी नहीं मिल लोगा, या बहुत ही मुस्किल है कि MBBS seat कोई भी दिला सकता है, counseling की throw ही होता है, अगर जो है कोई ऐसा बोल रहे है कि मैं तु तो ये करो वो करो, तो वो सब क्यार फरजी के चकर में नहीं पढ़ना, क्योंकि इस टाइम यार मन्दब ये जो season होता है न, ये फरजी वाले का जो fake news ये सब इधर उधर करने वाले जो होते है न, उनका जो बहुत ही जादा ये सब आपको इस तरह की से trust दिलवाएंगे, ये college में मेरा contact है, यहाँ contact है, वहाँ contact है, तो ये सब के चकर में बिलकुल भी नहीं पढ़ना है, क्योंकि previous year का data के basis पे, मैं ये सारी बाते में जो आपको बता रहा हूँ है न, तो 450 के marks के बीच में अगर जो है, आपका 450 के round में अगर जो आपका marks है, अगर जो आप general OBC category से हो, तब आपको chances से MBBS seat नहीं, लेकिन BMS जो किया अच्छा course माना जाता है, MBBS के बाद BDS and BMS, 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 BHMS यही सब courses सारे होते हैं, तो आपको state quota के तुरू, state government college में आपको BMS seat मिल लागा, इन इसके साथ-साथ BHMS भी आपको मिल रहा होगा, and in private college BMS, BHMS fees 3 lakh to 3.5 lakh, आपको state government college तो any state private college में है न, बाकियार इसमें opportunity क्या है, बहुत सारे student बोलते रहते हैं कि BHMS हो गया, BMS हो गया, यह समझे में opportunity क्या होता, आखिर का degree complete होने के बाद क्या कर सकते हैं, तो आप फिर government या फिर private hospital में job भी कर सकते हो, and इसके साथ-साथ आप अपना clinic भी open कर सकते हो, अपना जो hospital आपका टाउन में बहुत ही ज़्यादा demand है BMS and BHMS, जो degree कर लेते हैं, उसके बाद फिर बहुत ही ज़्यादा आपका scope हो गया होगा है न, बाकियार सेम, आप मतलब next year के लिए आप drop भी ले सकते हो, अगर आपका second drop, third drop था, तो एक drop, एक और chances अपने आपको दे सकते हो, otherwise BSE nursing का course होता है, अगर जो आपका more than 350 marks, अगर जो आपका आया हुआ है, तो more than 350 marks, 360, 380, 400, 450, 500, याने की 350 to 500 marks के बीच में है, तो आपको एर BSE nursing college easily आपको मिल सकता है, previous year 3-4 सालों की से अगर जो बात में, तो BSE nursing का है, जो holder का बहुत ही ज़्यादा भैकेंसी, देखने को मिला है, 40-50,000 का जो है, आपको salary के साथ, बिलाब, fresh arrangement को जो है, आपका just, जैसे बीटेक degree complete होगा, 42-50,000, आपका job easily लग जाता है, पर्मेंट अगर जो किसी भी हो hospital में, अगर जो आपका job लगता है, तो आपका और 60-70,000 का आपका starting salary हो रहा होगा है, और इसमें जो है, आपको state government government college, state counseling में आपको participate करोगे, तो जो है more than 350 marks है, तो आपको easily BSE nursing का course आपको मिल लाएगा है, तो आपका 350 plus marks है, तो आप BSE nursing के लिए भी जा सकते हो, यह भी हार, अगर जो पूरा एकदम से ठाक हार चुके हो, कि फिछले 3-4 साल से लगे हुए 5 साल हो गया है, तो फिर आपके ल पलस अगर जो marks आता है, तो आपको at least BSE nursing course यह सा मिल सकता है, या तो फिर next वही आपको उपसाने सबसे last किया private college में जो है, आप जो है admission ले सकते हो, है ना, क्योंकि यार मतलब कि और तो 200, 300 marks पे कहीं कोई government college यह समय है, या तो फिर कोई course में आपको admission मिल नहीं हो, मिल नहीं करता है, टेलीग्राम चैनल में आप लोग जरूर से जरूर जोइन कर लेना है, चैनल पर आप लोग नहीं होते हैं, चैनल को सबस्क्राइब कर लेना, ताकि और भी बहुत सारे वीडियो जो है, आपको counseling जैसे ही स्टार्ट होगा, तो counseling से related बहुत सारे वीडियो आते रहें टेलीग्राम चैनल में भी आप लोग जोईन हो जाना है न, वाकी बास से हैं, वाकी मिलते हैं, फिर किसी नेक्ष वीडियो में, किसी नेक्ष न्यूर अपडेट के साथ, वीडियो आर अच्छी लिग वीडियो को like कर देना, और चैनल को subscribe कर देना, so thank you very much, and wish you all the best, bye bye, love you all, thank you so much